नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल मी Saheli पर। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ आटा बिस्किट की रेसिपी, जिसे मैं बनाऊंगी आटा जीरा कोकोनट बिस्किट। आपके बिस्किट यदि ख़राब हो जाते हैं, बेक करने में पिचक जाते हैं, तो आज की जो रेसिपी है इसे आप अच्छे से देख लेंगे तो आपका भी बिस्किट एकदम अच्छा बनेगा, जैसे कि बेकरी में बनाया जाता है। तो यहाँ पर ली हूँ बिस्किट के लिए एक कप गेहूं का आटा। ये पैकेट वाला बारीक वाला आटा है। आप चाहें तो यहाँ पर मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या आधा मैदा आधा गेहूं का आटा भी डाल सकते हैं। यदि आप खाते हैं मैदा तो मैदा में भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ली हूँ पूरा का पूरा एक कप गेहूं का आटा और इससे ही बिस्किट बना के दिखाती हूँ। तो ये करीब साठ ग्राम हमारा गेहूं का आटा है। इसी के हिसाब से मैं सारी चीज़ आपको बताते जाऊँगी। और आप ग्राम से नापना नहीं चाहते हैं तो इसी तरीके से आप घर का कोई भी कप या कटोरा सेट कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, साठ ग्राम हमारा गेहूं का आटा है। तो यहाँ पर मैं डाली हूँ चालीस ग्राम के करीब चीनी। गेहूं के आटे से आधा से थोड़ा सा ज़्यादा चीनी डालिए, तभी जाके एकदम परफेक्ट मीठा होता है ये। तो इसके लिए इसमें मैं डाली हूँ चालीस ग्राम चीनी। आप कप से नाप रहे हैं तो एक कप गेहूं का आटा है तो आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा चीनी ले लीजिएगा। अब चीनी को डालना है हमें मिक्सर जार में, क्योंकि इसका हमें एकदम बारीक पाउडर चाहिए होता है बिस्किट के लिए, इसके लिए। अब इसमें अच्छा सा फ्लेवर लाने के लिए जीरा डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच, क्योंकि आज जीरा फ्लेवर वाला बिस्किट बना के दिखाऊंगी एकदम नए तरीके से। और इसके साथ अच्छा सा और फ्लेवर इसका आए बिस्किट के अंदर, इसके लिए इसमें डाल रही हूँ दो इलायची। और साथ ही मैं इसमें डालूंगी दो लौंग। लौंग के फ्लेवर वाले बिस्किट आज बना के देखिए, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। आपको पसंद है लौंग का फ्लेवर बिस्किट के अंदर तो डालिए, नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं। तो दो लौंग, दो इलायची और एक छोटा चम्मच जीरा चीनी के साथ ही डाल ली हूँ। अब क्या करना है फ्रेंड्स, इसे अच्छे से बारीक करके इसका पाउडर बना लेना है। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। चैनल पर पहली बार आए हैं हमारी बनाई हुई रेसिपी आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर चीनी को बहुत अच्छे से पीस ली हूँ और ये बिल्कुल बारीक हो चुका है, फिर भी इसमें कुछ ना कुछ तो दाना रह ही जाता है और इलायची का छिलका वगैरह। इसके लिए क्या करना है कि चीनी को आपको छान के लेना है। इसे छन्नी में डाल के और छान ले कोई भी बर्तन में। आज बहुत ही आसान तरीके से आपको वीडियो भी बना के दिखाऊंगी और साथ-साथ में समझाते भी जाऊंगी। जो कोई नए हैं, पहली बार इस टाइप का बिस्किट बनाना चाहते हैं घर में, तो उनका भी बिस्किट एकदम सही बन के आया। ऐसे बहुत सारे बिस्किट की रेसिपी मैं पहले भी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ।
आपने पहले देखा है तो तो समझ ही गए होंगे, और जो पहले से नहीं देखे हमारे कोई भी रेसिपी को, नए हैं तो उनके लिए ये वीडियो एकदम सही होने वाला है। तो छानने के बाद जो इसमें मोटा जीरा का दाना और इलायची का छिलका वगैरह जो रह गया था उसे निकाल के एकदम साफ़ सुथरा चीनी का पाउडर यहाँ पर तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स देखिए, इसमें डाल रही हूँ घी। आप इसके जगह पर बटर का भी इस्तेमाल कर लीजिए। बटर से जब बिस्किट बनाते हैं तो वो और भी अच्छा बनता है। तो ये घी हमारा कितना है, ये है तीस ग्राम, साठ ग्राम हमारा आटा है। तो घी हमें आटा का जस्ट आधा लगता है, तो इस इसमें तीस ग्राम घी डाली हूँ। और चालीस ग्राम हमारा चीनी है। चीनी भी आप चाहें तो आधा मात्रा में डाल सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा कम मीठा पसंद करते हैं तो आप आधा ही डालें। जैसे एक कप आटे में आधा कप चीनी का इस्तेमाल कर लें। और थोड़ा ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो जैसे कि इसमें डाल के दिखाई हूँ बिल्कुल वैसे ही आप डालें। आज देखिए, आज मैं हाथ से ही मिक्स करके आपको दिखाती हूँ बिस्किट बनाने का एकदम नया तरीका। तो यहाँ पर हाथ से चीनी और घी को अच्छे से हमें मिक्स करना है। अभी देखिए कैसा ये सूखा सूखा सा है। जब कुछ देर इसे मिक्स करूँगी तो एकदम क्रीम के जैसा ये हो जाएगा। बहुत ही अच्छा से एकदम क्रीमी जैसा ये मेल्ट हो जाता है चीनी और साथ में घी। तो इस तरीके से करते हुए आपको कम से कम तीन से चार मिनट तक इसे फेंट के एकदम हल्का करना है। जब आपका ये चीज़ जो है, ये मिक्स जो है एकदम हल्का फ्लफी होगा तो आपका बिस्किट भी बहुत खस्ता बनेगा, अंदर तक एकदम जैसे कि जालीदार बनेगा, बिल्कुल भी हार्ड नहीं लगेगा खाने में। तो इस तरीके से आप हाथ से ही कर लें। हाथ वाला बिस्किट जब बनाई तो बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट आया, बहुत ही अच्छा बिस्किट बना, बहुत ही जालीदार। तो आप भी इसी तरीके से एक बार आजमाइएगा ज़रूर। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से फेंटते फेंटते देखिए कैसा ये हो गया है, आप देख पा रहे हैं ना। पहले फेंट रही थी तो वो कैसा था और अभी देखिए कैसा एकदम रुई के जैसा ये फूलते ही जा रहा है। देखिए अब ये हो चुका है, फिट चुका है। अब थोड़ा सा है तो इतना ही लगेगा, ज़्यादा आप करेंगे तो पूरा आधा कटोरी हो जाएगा ये फिट के। तो चलिए हाथ को अच्छे से साफ कर लेती हूँ, चम्मच के सहायते से सब निकाल ले, बहुत अच्छे से निकल जाएगा। इतना चिकना होता है, बिल्कुल भी बर्बाद नहीं जाएगा। तो फ्रेंड्स, आपको नमकीन बिस्किट की रेसिपी चाहिए, जो छोटे-छोटे बिस्किट डब्बा में बंद आता है बाज़ार में, एकदम नमकीन खाने में बहुत ही अच्छा डिज़ाइनर, एकदम छोटा वाला बिस्किट, उसका रेसिपी भी अपलोड की हुई हूँ हमारे चैनल पे है, ज़रूर देखिए। आपको वीडियो चैनल इसका वीडियो का लिंक चाहिए होगा तो कमेंट कीजिएगा, मैं लिंक दे दूँगी आपको। वापस से हमें उसी छन्नी का इस्तेमाल करना है, छन्नी डाल के और इसमें आटा को डाल दी हूँ। अब इसमें हमें सारे सामग्री डालना है, तो इसके साथ डाल रही हूँ दो चम्मच मिल्क पाउडर। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दो चम्मच इसमें मिल्क पाउडर डालिएगा।
और इसके साथ ही डाल रही हूँ बेकिंग पाउडर। तो जो घर का चम्मच होता है उससे चौथाई भाग इतना दी हूँ, एक छोटा चम्मच जितना दी हूँ और दो चुटकी इसमें डाली हूँ बेकिंग सोडा। साथ ही में एक पिंच नमक डालना है इसमें, तभी जाके मीठे का जो टेस्ट है बहुत ही अच्छे से आता है। जब भी आप मीठा बनाएं तो एक पिंच नमक ज़रूर ऐड करें। अभी सारे सामग्री को हमें छान लेना है जिससे कि जो बेकिंग पाउडर है सारे आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच कोकोनट पाउडर, क्योंकि इसमें कोकोनट का भी फ्लेवर हमें चाहिए होगा, तो इसमें जीरा और कोकोनट दोनों हमें चाहिए होगा। तो यहाँ पर डेसिकेटेड कोकोनट दो चम्मच डाल रही हूँ। आपके पास सूखा वाला नारियल है तो कद्दूकस बारीक वाला से कद्दूकस करके आप दो चम्मच इसमें डालें, इससे बहुत ही अच्छा इसके अंदर फ्लेवर आएगा। अब सारे सामग्री को हमें अच्छे से मिक्स करना है। तो थोड़ा-थोड़ा सा चम्मच से इस तरीके से जो क्रीम नीचे लगा है कटोरे में उसे अच्छे से निकाल लें। उसके बाद ये भी हाथ से ही काम करना है। देखिए हल्के हाथों से इसे मिक्स करते चल जाए, आराम से ये इतना सामग्री में इतना आटा जो है परफेक्ट बैठ जाता है। और यदि आपको लगे कि आपका मिक्स थोड़ा सूखा सूखा सा रह गया, अच्छा से ये मिक्स नहीं हो रहा है, तो आप इसमें एक आध चम्मच दूध का इस्तेमाल कर लीजिएगा। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो ये गीला हो जाएगा। अभी इसमें एक सामग्री डालना भूल गई हूँ फ्रेंड, तो वो भी मैं थोड़ा देर में डालूंगी, तो आप भी देख लीजिएगा। उसके बिना आपका जो बिस्किट है वो अच्छा से खस्ता नहीं बनेगा, क्योंकि गेहूं का आटे से बना रही हूँ इसके लिए। आप यदि मैदा से बना रहे हैं तो उसे नहीं डालना है। तो वो सामग्री है हमारा सूजी। सूजी इसमें डालना भूल गई थी, तो अभी मैं इसमें दो चम्मच के जितना सूजी ऐड कर दी हूँ। देखिए ये हमें पहले ही डालना था लेकिन याद ही नहीं रहा, बाद में याद पड़ा कि अरे इसमें तो सूजी डाली ही नहीं, तो इसके लिए दो चम्मच इसमें सूजी डाली हूँ। और सूजी डालने के बाद इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसको हमें 10 मिनट तक फ्रिज में रखना है। ये काम आप ज़रूर कीजिएगा, जब घी से बिस्किट बनाते हैं तो फ्रिज में ज़रूर रखिए। फ्रिज में नहीं रखने से क्या होता है, जब इसे बेक कीजिए ना तो बहुत ज़्यादा फैल जाता है। इसके लिए 10 मिनट फ्रिज में रख के फिर दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जब तक दे देती हूँ कढ़ाई को गर्म होने के लिए, तब तक फ्रिज में रख दी हूँ बिस्किट के मिक्स को। गैस की आंच को हाई रखिए और कोई भी पुराना कढ़ाई डाल दे, इसके बीच में ऐसा स्टैंड है तो डाल दे, नहीं है तो आप इस टाइप का कोई भी बर्तन डाल सकते हैं जिसपे कि आप बिस्किट बना रहे हैं उसका ट्रे को इस पे टिका सके अच्छे से। कढ़ाई के टच से थोड़ा ऊपर होना चाहिए इसके लिए। तो यहाँ पर स्टैंड डाल के ढक्कन लगा देती हूँ, 10 मिनट तक अच्छे से कढ़ाई को गर्म होने देती हूँ। तब तक बिस्किट के डो को चलिए देख लिया जाए। इसे भी सील कर दीजिए।
तो देखिए फ्रेंड्स, अभी बिस्किट का डो आप देख पा रहे हैं कितना टाइट हो गया है। तो इसी तरीके से आप भी फ्रीज में रख के इसे बहुत अच्छे से थोड़ा देर छोड़ दें। जब ये टाइट हो जाएगा तो इसका बिस्किट बना, एक तो इसका शेप बहुत अच्छा आता है और ये बहुत ज़्यादा गीला गीला भी आपको नहीं लगेगा। बिस्किट बनाने के लिए आप कोई भी चम्मच ले सकते हैं जिससे कि एक ही साइज़ का आपका बिस्किट बने, ना ही कोई बड़ा हो ना ही कोई छोटा हो। यदि बड़ा छोटा होता है तो एक बेक हो जाता है और एक कच्चा ही रह जाता है इसके लिए। तो इस टाइप का ले ली हूँ एक चम्मच गोल मटोल सा और इससे एक एक चम्मच करके सारे बिस्किट को शेप दे दूँगी। और बिस्किट का साइज़ जो है बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं रखिएगा, क्योंकि ये जब फूलता है तो अपने साइज़ से तीन गुना बड़ा हो जाता है। इसके लिए छोटा छोटा सा जैसा कि दिखा रही हूँ वीडियो में, बिल्कुल ऐसा ही छोटा छोटा सा आपको बॉल्स बनाने हैं। और इसे क्या करना है, बहुत ज़्यादा चिपकाना नहीं है, बस गोल मटोल सा ही बनाइए, क्योंकि बाद में इसका कमाल आप देखेंगे कि इसका साइज़ कितना बड़ा हो जाता है। इसके लिए तो देखिए चिकना चिकना सा बॉल्स बना है, ऐसा नहीं है कि इसे एकदम हल्के हल्के कर रहे हैं, टेढ़ा मेढ़ा है तो है, नहीं, अच्छे से बॉल्स जैसे आपको बनाने बन, बनाना में, बनाने में आता है, जैसे कि हल्का दबा के भी आप बना सकते हैं, लेकिन थोड़ा चिकना करके बनाइएगा। अब यहाँ पर ले ली हूँ एक कोई भी प्लेट आप ले सकते हैं घर का, उसके ऊपर थोड़ा फॉइल पेपर लगा ले, उसके ऊपर थोड़ा सा घी लगा ले। इससे क्या होता है, हम लोगों का बेकिंग ट्रे जो है बहुत ही मस्त बन के आता है। इसमें बिल्कुल भी बिस्किट चिपकता नहीं है, बहुत अच्छा से बेक भी होता है। थोड़ा थोड़ा दूरी पे बिस्किट को लगाना है, बीच में थोड़ा गैप छोड़िएगा क्योंकि ये फैलेगा बिस्किट। देखिएगा जब बेक करके आपको दिखाऊंगी तो इसका साइज़ अभी आप देख लें और बेक होने के बाद भी आप इसका साइज़ देखिएगा कितना बड़ा हो जाता है। तो इस वाले ट्रे में हमारा छः बिस्किट एक बार में बेक हो जाता है। तो छः बिस्किट इसमें लगा देती हूँ, एक और लगाऊंगी, थोड़ा ज़्यादा स्पेस है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर छः बिस्किट हमारा एक बार में बेक होता है और इतना इतना स्पेस छोड़ी हूँ और बिल्कुल भी ये जगह बचेगा नहीं, पूरा एकदम बराबर हो जाएगा। तो चलिए अब इसे डाल देती हूँ। कढ़ाई हमारा गर्म हो चुका है, अब इसमें बिस्किट को डाल देती हूँ। बिस्कुट, बिस्किट को डालने के लिए कोई भी आप घर का जैसे कि पलटे वगैरह का इस्तेमाल करें, नहीं तो ये जो कढ़ाई है हाथ में लग जाएगा तो बहुत ज़्यादा जल जाएगा। इसके लिए आप कोई चीज़ से इसे डालें, ऐसे डायरेक्टली मत डालें हाथ से। अब इसमें ढक्कन लगा देना है। ढक्कन लगाने के बाद 20 मिनट तक इसे बेक होने देना है और गैस के आंच को बिल्कुल लो कर दीजिए और 20 मिनट तक बेक होने दीजिए। बीच में आपको ढक्कन खोल के नहीं देखना है, जिससे कि कढ़ाई का गर्माहट जो है पूरा निकल जाए बाहर। आपके पास इस टाइप का ढक्कन नहीं है तो आप स्टील वाले ढक्कन से भी ढक सकते हैं। घड़ी का टाइम से 20 मिनट बेक होने दीजिए। तो यहाँ पर 20 मिनट हो चुके थे बिस्किट को बेक होते हुए और देखिए फ्रेंड्स, बगल बगल से थोड़ा ब्राउन ब्राउन सा आपको दिख रहा होगा, इसका कलर चेंज हो चुका है। आपको नज़दीक से भी दिखाती हूँ ट्रे को उठा के।
तो देखिए बिस्किट का कलर आप देख रहे हैं, नीचे से हल्का हल्का ब्राउन ब्राउन सा हो गया। और देखिए बिस्किट का साइज़ कितना जगह छोड़ी थी बीच में, और देखिए कितना फैला है ये बिस्किट, कितना बड़ा हुआ है अपने साइज़ से। तो इसके लिए इतना सा स्पेस छोड़िएगा और जब इस तरीके से ब्राउन ब्राउन सा कलर आ जाए बिस्किट में, तब ट्रे को निकाल के बाहर रख लेना है। और एक प्लेट में और लगा के रखी हूँ फॉइल पेपर, तो बाकी का जो डो बचा हुआ है, मिक्स बचा हुआ है हमारे बिस्किट का, तो उस वाले प्लेट में बना के और तैयार कर लेती हूँ। इसे ठंडा होने दीजिए, जब ये गर्म रहे तो इसे ना निकाले। तो देखिए यहाँ पर स्टील के प्लेट में भी लगा ली हूँ फॉइल पेपर, और जो हमारा मिक्स बचा है इसमें बिस्किट को बेक करके और तैयार कर लेती हूँ। तो सेम उसी तरीके से करना है, गोल गोल सा बनाना है और थोड़ा थोड़ा स्पेस देते हुए हमें प्लेट में बिस्किट को लगा देना है। तो चलिए फ्रेंड्स सारे लगा के और इसे भी डाल देती हूँ बेक होने के लिए। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फ्रेंड्स, हमें सपोर्ट करें। इसी तरीके की अच्छी अच्छी सी रेसिपी आपके लिए लेके आती रहूँगी। तो देखिए बिस्किट हमारा थोड़ा ठंडा हुआ, अभी भी गर्म है, और देखिए नीचे से इसका कलर देख पा रहे हैं कितना सुंदर हमारा बिस्किट बेक हुआ है। घर में कोई देख के ये नहीं बताएगा कि इसे आपने घर में ही बनाया है, और देखने में भी काफ़ी प्यारा है। इसके ऊपर से आप कोई ड्राई फ्रूट्स चाहते थे थोड़ा चिपका देना तो चिपका सकते थे, उससे भी बहुत अच्छा बनता है और झटपट से बिस्किट बनके तैयार हो जाता है। देखिए फ्रेंड्स बिस्किट बनने के बाद कुछ इस तरीके का है और बहुत ही सुंदर लग रहा है देखने में। आपको नज़दीक से भी एक बिस्किट उठा के दिखाती हूँ, देखिए है ना, बिल्कुल बाजार वाले बिस्किट। तो अभी इसे तोड़ नहीं सकती हूँ क्यों, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म है। जब ये गर्म रहता है तो सॉफ्ट सॉफ्ट सा ही लगता है। तो फ्रेंड्स मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.